रुद्राक्ष और प्रीशा गड़बड़ी को संभालने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ प्रीशा ने अरमान से रुद्राक्ष देविका की शादी को नहीं तोड़ने के लिए कहा। अरमान ने उसकी बात नहीं मानी और प्रीशा से कहता है कि वह उसे और रुद्राक्ष को उसकी बहन की ज़िंदगी बर्बाद नहीं करने देगा। प्रीशा देविका की जाँच करने जाती है क्योंकि वह पूरी तरह बिखर चुकी है और यहाँ प्रीशा को झटका लगता है। प्रीशा हैरान रह जाती है क्योंकि देविका ने आत्महत्या कर ली थी और अपना जीवन समाप्त कर लेती है। अरमान टूट जाता है। अरमान अपनी बहन देविका को बचाने के लिए प्रीशा से विनती करता है और प्रीशा असहाय है और अरमान से यह स्वीकार करने के लिए कहता है कि देविका उन्हें छोड़कर चली गई है। अरमान इसके लिए रुद्राक्ष को दोषी ठहराता है और कैसे उसने देविका को धोखा दिया और उसका दिल तोड़ दिया। रुद्राक्ष और प्रीशा की ज़िंदगी एक नया मोड़ लेती दिख रही है और यहाँ हालात बदलते नज़र आ रहे हैं। देविका ने आत्महत्या कर ली क्योंकि वह रुद्राक्ष के विश्वासघात को सहन नहीं कर सकी और यहाँ अरमान अपनी बहन देविका को खोकर अपना आपा खो बैठा। अरमान रुद्राक्ष की पिटाई करता है और उसे देविका की मौत के लिए दोषी ठहराता है और यहाँ जीपीएस इसे रोकने के लिए पुलिस को बुलाता है। जीपीएस का कहना है कि यह पुलिस का मामला है और यहाँ अरमान देविका की हत्या के लिए रुद्राक्ष और प्रीशा को दोषी ठहराते हैं। अरमान ने रुद्राक्ष और प्रीशा के विश्वासघात और देविका को आत्महत्या के लिए प्रेरित करने की साजिश का आरोप लगाया। रुद्राक्ष और प्रीशा हत्या के मामले में गिरफ़्तार हो जाते हैं और यहाँ उन्हें सलाखों के पीछे डाल दिया जाता है। आगे और क्या ट्विस्ट और ड्रामा का इंतज़ार है और आगे स्थिति कैसे बदलेगी।